नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Kanhaiya GS world में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे यूपीएससी के बारे में कि यूपीएससी का EXAM PATTERN कैसा होता है, इसका syllabus क्या होता है, ठीक है, इंटरव्यू कितने नंबर का होता है, इन सब के बारे में हम इस वीडियो में जानने वाले हैं पूरा डिटेल से। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिए, आपका कोई भी डाउट नहीं बचेगा। यदि फिर भी आपका कोई डाउट रह जाए तो नीचे आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, यदि आपको कोई कन्फ्यूजन डाउट किसी बात को लेकर हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना देरी के हुए। तो यूपीएससी का सबसे पहले जानते हैं फुल फॉर्म, यानी कि यूपीएससी मतलब होता है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, जिसे हिंदी में कहें तो संघ लोक सेवा आयोग। यह एक ऐसा आयोग है जो कि परीक्षाओं को कराता है। इसी परीक्षाओं को मतलब इसी परीक्षाओं को पास करने के बाद बड़ी-बड़ी पोस्टें जैसे आईपीएस, आईएएस या फिर आईएफई, आईएफएस जैसे पोस्ट लोगों को मिलते हैं। जैसे एनडीए का पेपर हो गया, ठीक है, डिफेंस सेक्टर में जो बड़े एग्जाम हो गए वह भी यूपीएससी कराता है। तो यूपीएससी के थ्रू ही लोग आईएएस, आईपीएस बनते हैं, ठीक है। तो यूपीएससी के बारे में इतना समझ में आया। और यदि दोस्त चैनल पे यदि आप पहली बार आए हैं तो यहाँ पर जो सब्सक्राइब वाला बटन दिख रहा है इसे भी दबा करके बगल में एक घंटे का निशान आएगा उसे भी दबा लें। और वीडियो को लाइक करना तो कतई ना भूलें, लाइक तुरंत कर दें। और यदि आपको यूपीएससी मतलब यूपीपीसीएस के EXAM PATTERN और syllabus के बारे में जानना है तो यहाँ देखिए हमने पहले ही वीडियो बना दिया है, आप जा करके इसे देख सकते हैं चैनल की playlist में, वहाँ से आपको पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देरी के हुए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर है यूपीएससी, यूपीएससी यानी कि संघ लोक सेवा आयोग। इसके परीक्षा को मतलब यह परीक्षाओं को तीन चरणों में आयोजित कराया जाता है। पहला होता है प्रीलिम्स, ठीक है। प्रीलिम्स, प्रीलिम्स को क्वालिफाई करने के बाद आपको मेंस लिखने के लिए बुलाया जाता है और मेंस को क्वालिफाई करने के बाद फाइनली आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और इंटरव्यू होने के बाद मेरिट लिस्ट आएगी, यदि आपका उसमें नाम आ गया तो सिलेक्शन हो जाएगा। तो देखिए प्रीलिम्स, इसके बारे में हम अभी केवल ओवरव्यू ले रहे हैं, बाकी इसका syllabus कितने घंटे का होता है, निगेटिव मार्किंग होती है कि नहीं, मेंस में क्या syllabus होते हैं, क्या-क्या पढ़ना रहता है, इसके बारे में हम आगे देख लीजिए आप स्लाइड में, इसके बारे में हम आगे लिखे हैं, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो प्रीलिम्स में दो पेपर होता है। पहला पेपर आयोजित कराया जाता है पेपर वन, जो कि सुबह वाले पाली में कराया जाता है, और दूसरा पेपर होता है सी सेट, जो कि उसी दिन मतलब सेम डे सेकेंड पाली में आयोजन कराया जाता है। दो दो घंटे का पेपर होता है। पेपर वन में क्या पूछा जाता है, तो जैसे राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय की वर्तमान घटनाएं हो गई, ठीक है, भारत का इतिहास हो गया, राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित प्रश्न, इतिहास, भूगोल, पॉलिटी, इन सब से संबंधित पेपर वन में प्रश्न पूछे जाते हैं। और दूसरा पेपर होता है पेपर टू सी सेट, जो कि केवल क्वालिफाइंग होता है, मात्र आपको इसमें तैंतीस परसेंट लाना है और इसमें केवल पास होना है, बाकी इसका नंबर मेरिट में नहीं जुड़ता है, ठीक है।
और कितने लोगों का सवाल होगा कि लगभग कितना नंबर इसमें पाना रहेगा, तो मान चलिए यदि आप इसमें साठ परसेंट यानी कि सौ क्वेश्चन आएगा, लगभग सौ को मतलब साठ क्वेश्चन के आसपास पहुंच जाते हैं, तो जनरली इतना ही मेरिट इसमें जाता है, ठीक है, पचपन से साठ क्वेश्चन के आसपास सौ क्वेश्चन में से। प्रीलिम्स वन क्वालिफाई होने के बाद आपको मेंस के लिए बुलाया जाता है और प्रीलिम्स के यानी कि पेपर वन के मेरिट के तहत ही आप मेंस में जाते हैं और यहाँ पर पेपर टू का कोई मतलब नहीं रह जाता है, केवल आपको पास करना रहता है। मेंस में आते हैं तो मेंस का मेंस में जितने भी पेपर होते हैं सभी रिटेन होते हैं, यानी कि लिखने होते हैं, और इसमें टोटल नौ पेपर होते हैं। हालांकि नौ पेपर का नंबर नहीं जुड़ता है, लेकिन नौ पेपर टोटल सत्रह सौ पचास मार्क्स के होते हैं। और इसे क्वालिफाई करने के बाद आपको इंटरव्यू के लिए फाइनली बुलाया जाएगा। और इंटरव्यू में क्या पूछा जाता है, वही पर्सनालिटी से आपके संबंधित प्रश्न, आपका जो सब्जेक्ट रहा हो ऑप्शनल उसके बारे में, और भी बहुत सारे चीज़ इसमें सामाजिक मुद्दे संबंधी इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। और यह होता है दो सौ पचहत्तर मार्क्स का, यानी कि टोटल दोनों को जोड़ दें तो दो हज़ार पच्चीस, ठीक है, टू जीरो टू फाइव नंबर का टोटल इसमें आपका इतना सही फाइनल मेरिट बनती है। अब देखिए, अब आ गए प्रीलिम्स के बारे में। अब एक एक के बारे में डिटेल से बात करेंगे कि कौन सा क्वेश्चन कितने नंबर का होता है, निगेटिव मार्किंग होती है कि नहीं होती है, और जो ऑप्शनल सब्जेक्ट हम कौन सा ले सकते हैं, और इसी के अलावा मेंस क्या होता है इसके बारे में हम इसमें बात करेंगे। अब आगे देखिए, प्रीलिम्स प्रीलिम्स में दो पेपर होते हैं, जैसा कि हमने आपको पहले ही बता दिया कि पहला सामान्य अध्ययन और दूसरा सी सेट। यह दोनों सेम डे ही कराए जाते हैं। सामान्य अध्ययन का पहले पेपर होता है सुबह की पाली में और शाम की पाली में होता है सी सेट का पेपर। इसमें टोटल सौ क्वेश्चन आते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का रहता है। इस प्रकार से सौ क्वेश्चन दो सौ नंबर का होता है और दो घंटे का इसमें आपको समय दिया जाता है। निगेटिव मार्किंग की बात करें तो एक बटा तीन निगेटिव मार्किंग होती है और सभी प्रश्न जितने भी होते हैं वस्तुनिष्ठ प्रकार यानी कि ऑप्शनल, ठीक है, यानी कि एमसीक्यू टाइप ये सभी क्वेश्चन होते हैं। और दूसरे पाली में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा अस्सी क्वेश्चन और अस्सी क्वेश्चन यह भी इसमें भी दो सौ नंबर का यह भी होता है और यहाँ पर भी समय दो घंटे ही मिलता है और इसमें भी निगेटिव मार्किंग एक बटा तीन ही रहती है। और प्रश्न पत्र का प्रकार यानी कि यह भी एमसीक्यू आता है और सी सेट यह जस्ट क्वालिफाइंग होता है, केवल आपको तैंतीस परसेंट लाना है। और जब आप मेंस में जाएंगे तो यही जो पेपर वन होता है इसी मेरिट के तहत जाएंगे, ठीक है, इसमें केवल यहाँ पर क्वालिफाइंग करना होता है। और इसमें क्या-क्या पूछा जाता है तो कॉम्प्रिहेंसिव यानी कि गद्य दे देगा, उसमें से आपको उत्तर छाट के लिखना होगा, ठीक है, रीजनिंग होता है, मैथ होता है और क्लास दस लेवल का थोड़ा बहुत गणित होता है। अब देखिए यहाँ पर मेंस प्रीलिम्स आपने क्वालिफाई कर लिया, अब चलते हैं मेंस की ओर। तो देखिए मेंस में टोटल पेपर होते हैं नौ, यदि आप इसे काउंट करेंगे तो टोटल पेपर हो जाएगा नौ, लेकिन नौ का नंबर जुड़ता नहीं है। यहाँ पर आप देखेंगे कि जो हमने यहाँ पर डब्बा में बना रखा है पेपर ए और पेपर बी, यह दोनों पेपर, पेपर ए जो होता है इंडियन लैंग्वेज, कोई भी इंडियन लैंग्वेज आपको एक चूज करना होगा, उसका पेपर होगा और 300 नंबर का पेपर होगा। और मेंस के जितने भी पेपर होते हैं सभी रिटेन होते हैं, यानी आपको सभी को लिखने होते हैं कापी पेन से। और पेपर बी होता है, इसे कहते हैं इंग्लिश पेपर, यानी कि इंग्लिश अनिवार्य है, इंग्लिश का भी पेपर आपको देना पड़ेगा। यह भी 300 नंबर का होता है। और यह दोनों जो पेपर होते हैं जस्ट क्वालिफाइंग, यानी कि आपको इसमें केवल पास करना होता है। जैसे आपने यहाँ पर देखा पेपर टू पास करना है, उसी, उसी तरह मेंस में यह दोनों पेपर, पेपर को केवल पास करना होता है। इसमें जो आगे के सब्जेक्ट है इसका नंबर नहीं जुड़ता है, ठीक है। तीन तीन सौ नंबर के पेपर होते हैं, इसे पास करना होगा। और मेंस में जितने भी सब्जेक्ट होते हैं सभी के लिए आपको तीन घंटे का समय दिया जाएगा। अब देखिए पेपर वन, यानी कि जो पेपर वन होता है इसे कहते हैं एस्से, यानी कि निबंध। इसमें आपको निबंध लिखना होगा, ठीक है, और यह ढाई सौ नंबर का होता है। और यहाँ पर पेपर टू जिसे जी एस वन बोलते हैं, अब G S one two three four कह के है, लेकिन चारों में अलग अलग टॉपिक से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, जो कि हम यहाँ पर आगे रखे हैं, अभी दिखाएंगे, ठीक है। और जी एस वन यह भी ढाई सौ नंबर का होता है। फिर इसके बाद आता है पेपर नंबर थ्री, यानी कि जी एस पेपर टू, यह भी ढाई सौ नंबर का होता है। और यहाँ पर पेपर नंबर फोर जिसे जी एस थ्री कहते हैं, यह भी ढाई सौ नंबर का होता है। पेपर नंबर फाइव जिसे जी एस फोर नाम देते हैं, यह भी ढाई सौ नंबर का होता है। और यहाँ पर पेपर फोर मतलब सिक्स और सेवन, यह दोनों ऑप्शनल पेपर होते हैं, यानी कि कोई भी सब्जेक्ट आपको ऑप्शनल चूज करना होगा, चाहे हिस्ट्री, भूगोल, हिंदी, इंग्लिश, कोई भी आप चूज करिए, उसी में पेपर वन और पेपर टू करके होगा। तो यह दोनों भी ढाई ढाई सौ नंबर का रहेगा, यानी कि इन सबको यदि जोड़ दें तो टोटल आता है सत्रह सौ पचास नंबर। मेंस में आपको सत्रह सौ पचास नंबर के टोटल क्वेश्चन होंगे और ढाई तीन तीन घंटे सभी में समय मिलेगा। अब आप इसमें हो चुके हैं क्वालिफाई, अब आपको बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए, ठीक है। इसमें मेरिट लगेगी, यदि आपका नाम उसमें आ गया तो आपको बुलाया जाएगा यहाँ पर इंटरव्यू के लिए, ठीक है। इंटरव्यू कितने नंबर का होता है, तो इंटरव्यू होता है दो सौ पचहत्तर नंबर का। इंटरव्यू में क्या पूछा जाएगा, तो आपका जो भी ऑप्शनल सब्जेक्ट है उससे पूछा जाएगा, और समसामयिक मुद्दे यानी कि समाज के क्या मुद्दे हैं उनको पूछा जाएगा। इंटरनेशनल रिलेशन से संबंधित पूछा जा सकता है, यानी कि आस पड़ोस के जो जितने भी देश हैं उसमें क्या घटित हो रही हैं, सामाजिक मुद्दों के बारे में, यह सब चीज़ पूछा जाता है इंटरव्यू, आपका पर्सनालिटी टेस्ट होता है। यह टोटल होता है दो सौ पचहत्तर मार्क्स का, ठीक है। और पीछे हमने कितना बताया, सत्रह सौ पचास मार्क्स का, यानी कि टोटल जो मेरिट बनती है इसे जोड़ेंगे तो दो हज़ार पच्चीस आ जाएगा, पच्चीस इतना ना आएगा, पाँच पाँच सात पाँच बारह, ठीक है।
ठीक है, तो टोटल यहाँ पर आ जाएगा 2025 नंबर का। तो आपका जो टोटल मेरिट बनता है इतने से ही बनता है। अब देखिए यहाँ पर आ जाते हैं एक एक के बारे में, मतलब प्रीलिम्स का, मेंस का क्या पूरा syllabus है उसके बारे में हम बात करते हैं। यदि आपको पता है तो आप यहाँ से वीडियो छोड़ सकते हैं, नहीं तो पूरा वीडियो देख लीजिए और वीडियो को लाइक करते हुए चलिए और नीचे कमेंट जरूर करिएगा। तो देखिए पेपर वन में सामान्य अध्ययन है, इसमें क्या पूछा जाता है तो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिक घटनाएं, यानी कि वर्तमान में जो Current affairs है, इंटरनेशनल रिलेशन है, इन सब के बारे में पूछा जाता है। और भारत का इतिहास और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके अलावा भारत एवं विश्व का भूगोल, भारत एवं विश्व का प्राकृतिक, सामाजिक, आर्थिक भूगोल, भारतीय राजतंत्र और शासन व्यवस्था, उसी के साथ संविधान, राजनीतिक प्रणाली प्रणाली, पंचायती राज व्यवस्था, लोकनीति, अधिकारी संबंधी मुद्दे, ठीक है, अधिकारों से संबंधित मुद्दे, इन सब में पूछे जाते हैं। और इसके अलावा आर्थिक और सामाजिक विकास, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर डेवलपमेंट, पॉवर्टी, जनसंख्या की, ठीक है, इन सब से संबंधित यहाँ पर क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर देखिए तो पर्यावरण से संबंधित क्वेश्चन, जैव विविधता और जलवायु परिवर्तन संबंधित सामान्य मुद्दे जिनके लिए विषयगत विशेषज्ञ होना आवश्यक नहीं है। और यहाँ पर सामान्य विज्ञान यानी कि जीएस, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से संबंधित प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर आता है प्रीलिम्स का paper number two C set, जो कि मात्र 33% क्वालिफाइंग होता है। इसका मेरिट से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन पास होना जरूरी है। यदि आप इसमें गए तो पूरे एग्जाम पैटर्न से बाहर हो जाएंगे। इसमें देखिए पूछा जाता है बोधगम्यता यानी कि कंप्रीहेंशन, ठीक है, गद्य दे देगा, उसमें से आपको उत्तर छांटना रहेगा। और उसी के साथ संचार कौशल सहित अंतर व्यक्तित्व कौशल यानी कि स्किल डेवलपमेंट से संबंधित क्वेश्चन रहता है। और लॉजिकल रीजनिंग तथा एनालिटिकल रीजनिंग एबिलिटी इसमें पूछा जाता है। निर्णय लेना तथा समस्या समाधान, डिसीजन मेकिंग के क्वेश्चन रहते हैं। सामान्य मानसिक योग्यता यानी कि जनरल मेंटल एबिलिटी रहती है। उसी के अलावा यहाँ पर आपको पाई चार्ट ग्राफ देखने को मिल जाएगा और कक्षा दस स्तर की गणित देखने को मिल जाएगी। हालांकि बस नाम है कक्षा दस स्तर का, लेकिन इसका लेवल भाई हाई ही रहता है, ठीक है। अब मेंस के syllabus के बारे में हम यहाँ पर चर्चा करते हैं। तो जैसा कि हमने बताया मेंस में पेपर वन और पेपर जो टू थे वह जस्ट क्वालिफाइंग थे। एक आपको चूज करना था भारतीय भाषा और पेपर जो बी था यह अंग्रेजी था। तो इसमें क्या रहेगा, जो अनिवार्य भारतीय भाषा चाहे आप कोई भी ले सकते हैं, संस्कृत, मलयालम, कन्नड़, ठीक है, भारतीय भाषा कोई लेना रहेगा। तो इसमें पैसे दे देगा, उसके बारे में समझ होनी चाहिए आपको। इसके बारे में सटीक लेखन, उपयोग एवं शब्दावली, लघु यानी कि शॉर्ट इसमें ऐसे लिखने को मिल सकता है। अंग्रेजी से भारतीय भाषाओं में अनुवाद और इसके विपरीत भारतीय भाषा में अंग्रेजी भाषा में अनुवाद यहाँ पर देखने को मिलेगा। पेपर जो बी होता है अंग्रेजी होता है।
दिए गए पैसेज की इसमें भी समझ होनी चाहिए, सटीक लेखन, उपयोग और शब्दावली, और यहाँ पर भी शॉर्ट एस्से देखने को मिलेगा। अब देखिए यहाँ पर जो पेपर वन है यह सब ढाई ढाई सौ मार्क्स के हैं, ठीक है। तो देखिए जो पेपर वन होता है या तो निबंध होता है, हमने बता ही दिया, इसमें आपको निबंध लिखना होता है, आपको अच्छा सा निबंध लिखना आना चाहिए, चाहे जो भी उसमें मुद्दा दे दिया निबंध से संबंधित, तो इसमें आपको निबंध लिखना रहेगा। निबंध में आपको कई टॉपिक दे देगा, उसमें से आपको कोई चूज करके लिखना होगा, चाहे सामाजिक मुद्दा दे दिया, ठीक है, या फिर बहुत चीज़ दे सकता है। और यहाँ पर पेपर टू, पेपर टू यानी कि जीएस पेपर सामान्य अध्ययन टू, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भारतीय विरासत, आधुनिक भारतीय इतिहास, विश्व इतिहास, सामाजिक भारतीय समाज और भूगोल से यहाँ पर संबंधित देखने को क्वेश्चन मिल जाएगा। और सामान्य अध्ययन पेपर यह वन रहा होगा, ठीक है। और यहाँ पर पेपर जो टू है यह भी ढाई सौ मार्क्स का होता है। तो इसका जो syllabus है भारतीय संविधान, भारतीय राज्य व्यवस्था, सामाजिक न्याय, भारतीय शासन और अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन मतलब संबंध यानी कि इंटर रिलेशन जो है वह पेपर थ्री का हिस्सा है, यानी कि जीएस पेपर नंबर टू का हिस्सा है। और पेपर नंबर चार यानी कि जीएस पेपर नंबर थ्री में क्या पूछा जाएगा, तो इसमें भारतीय अर्थव्यवस्था, विज्ञान और तकनीकी, पर्यावरण और जैव विविधता, आपदा प्रबंधन, ठीक है, और सुरक्षा से यानी कि इंटरनेशनल जो सिक्योरिटी रहता है, इंटरनेशनल नहीं मतलब नेशनल सिक्योरिटी, उससे संबंधित यहाँ पर प्रश्न पूछा जाता है। और जो पेपर पाँच होता है यानी कि जीएस पेपर पाँच, यहाँ पर नैतिक अखंडता और योग्यता से संबंधित पूछा जाता है प्रश्न, जिसमें नैतिकता और मानव इंटरफेस से संबंधित क्वेश्चन रहेगा, मनोवृत्ति, योग्यता, भावात्मक वृद्धि, सार्वजनिक सिविल सेवा और मूल्य लोक प्रशासन में नैतिकता, शासन में संभावना, यह सब प्रश्न यहाँ पर पूछा जाता है। और जो लास्ट पेपर आ गया, मतलब जो कि आपको ऑप्शनल चूज करना रहता है, यह भी एक ऑप्शनल चूज करेंगे उसका दो पेपर होगा, पेपर वन और टू। और इन सभी विषयों में से आप कोई भी ऑप्शनल चूज कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका ग्रेजुएशन में क्या सब्जेक्ट हो, आप इसमें से कोई चूज कर सकते हैं। कौन कौन से चूज कर सकते हैं, देखिए यहाँ पर आप कृषि विज्ञान ले सकते हैं, पशुपालन और चिकित्सा विज्ञान ले सकते हैं, <clears throat> मनुष्य जाति का विज्ञान ले सकते हैं, वनस्पति विज्ञान, रसायन विज्ञान, रासायनिक अभियंत्रण, वाणिज्य, ठीक है। और उसके अलावा यहाँ पर अर्थशास्त्र, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, भूगोल, अर्थशास्त्र मतलब भूगर्भ शास्त्र, इतिहास, कानून, असमिया, बंगाली, डोगरी, अंग्रेजी, गुजराती, हिंदी। और इसके अलावा यहाँ पर देखिए कन्नड़ ले सकते हैं, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, ओडिया, पंजाबी, ठीक है, संस्कृत, संथाली, सिंधी। और यहाँ पर तमिल, तेलुगु, उर्दू, गणित, मैकेनिकल इंजीनियरिंग, चिकित्सा विज्ञान, दर्शन, भौतिक, राजनीतिक विज्ञान, सार्वजनिक प्रशासन, मनोविज्ञान, सामाजिक आंकड़े, ठीक है, प्राणी विज्ञान। इसमें से कोई भी आप एक सब्जेक्ट अपना चूज कर सकते हैं ऑप्शनल के लिए। और दोस्त यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं, उसके अलावा रुक जाइए, ठीक है। और यदि आपको जितने भी वर्ल्ड में ऑर्गेनाइजेशन है महत्वपूर्ण, जैसे कि यहाँ पर आसियान हो गया, ठीक है, सार्क हो गया, बिम्स्टेक हो गया, यूएनओ हो गया, विश्व बैंक हो गया, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ हो गया, ब्रिक्स हो गया, जी ट्वेंटी हो गया, यूएनओ हो गया, ठीक है, आईएनडीबी बैंक हो गया, या कहाँ से आ गया बीचों में, ठीक है, और यहाँ पर नाटो हो गया। जितने भी महत्वपूर्ण संगठन हैं सभी के बारे में हमने ऑलरेडी वीडियो बना दिया और playlist पे लगा दिया है। आप चैनल पे जा करके सभी के बारे में डिटेल से पढ़ सकते हैं। और यह सब क्वेश्चन तो इससे संबंधित आता ही है। और चैनल पे यदि आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब तो उम्मीद है कर ही लिए होंगे, और वीडियो को यहाँ पर लाइक किए बगैर नहीं जाना है। और यदि आपको कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं, और नहीं भी डाउट है तो आप एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।